दोस्तों, हाल ही में कुछ सैटेलाइट इमेजेस से ये रिवील हुआ है कि भारत बे ऑफ बंगाल में समुद्र के अंदर एक ऐसे नेवल बेस का निर्माण कर रहा है जहां पर न्यूक्लियर पावर से चलने वाली पनडुब्बियों को रखा जाएगा। दोस्तों, इस प्रोजेक्ट का कोड नेम है Project Varsha और ये एक बहुत ही स्ट्रेटेजिक वेंचर है डीआरडीओ और indian navy के बीच में। दोस्तों, आज के टाइम पे भारत जिस तरीके से डिफेंस के अंदर स्ट्रेटेजिक इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण कर रहा है, उससे समझ में आता है कि भारत चीन को उसी आक्रामक भाषा में जवाब देने लगा है जो भाषा चीन को समझ में आती है। नहीं, भारत को ये समझ में आ चुका है कि अगर आपको अपने दुश्मन से सिर्फ बातचीत भी करनी है तो भी ताकत की यहाँ पर जरूरत होती है। लिहाजा बे ऑफ बंगाल में जो स्ट्रेटेजिकली बहुत ही इंपॉर्टेंट लोकेशन है, अगर हम चीन के लिहाज से देखें तो यहाँ पर भारत एक ऐसे नेवल बेस का, एक ऐसे न्यूक्लियर लॉन्च पैड का निर्माण कर रहा है जहां से न्यूक्लियर पावर पर चलने वाली जो सबमरीन्स है वो ऑपरेट करेंगी और इन सबमरीन्स के ऊपर सबमरीन लॉन्च्ड बैलिस्टिक मिसाइल लगाई जाएगी। एक और प्रोजेक्ट भारत की तरफ से चलाया जा रहा है जहां पर ये जो सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल है इनकी रेंज लगभग साढ़े पांच हजार किलोमीटर बनाई जा रही है, लेकिन ये काफी ज्यादा गुप्त प्रोजेक्ट है और इसके बारे में ज्यादा जानकारी पब्लिकली अवेलेबल नहीं है। अब दोस्तों बात करते हैं पाकिस्तान और चीन की तरफ से भारत को मिलने वाले थ्रेट की। तो 7 अप्रैल 2024 में एक आर्टिकल आया था जिसमें यह बताया गया था कि चीन की तरफ से पाकिस्तान को एक हंगुर क्लास सबमरीन जो है दी गई है। सिर्फ इतना ही नहीं, जो एशियन टाइम्स है उन्होंने ये बताया था कि 2015 में चीन ने पाकिस्तान के साथ ऐसे समझौते किए थे जहां पर 8 पनडुब्बियों को लेकर एक एग्रीमेंट पर साइन हुआ था, जिसमें 4 चीन में और 4 पाकिस्तान में बनने हैं। अगर आप यहाँ पर इस वीडियो को देखेंगे तो ये उस इवेंट की है जहां पर चीन की तरफ से जो हंगुर क्लास पनडुब्बी है वो पाकिस्तान को दी गई थी। बात करते हैं चीन की, तो चीन की जो पनडुब्बियां हैं वो लगातार इंडियन ओशन रीजन में थ्रेट देते हुए दिखाई देती हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, न्यूक्लियर पावर से चलने वाले ये जो बैलिस्टिक सबमरीन्स हैं ये चीन के पास 6 हैं और वो भी जिन क्लास के हैं और इनके ऊपर J L two submarine launch ballistic missile लगी हुई है। खतरे की बात यह है कि चीन की जे एल टू की जो रेंज है वो लगभग 7200 किलोमीटर है। इसीलिए भारत को Project Varsha जैसे जो ये इंफ्रास्ट्रक्चर वाले प्रोजेक्ट है इनकी काफी ज्यादा जरूरत है। एक रणनीतिक नौसैनिक अड्डे के रूप में भारत इसको बना रहा है और 12 से ज्यादा परमाणु ऊर्जा से चलने वाली जो बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बियां हैं उनका एक बेड़ा यहाँ पे रखा जाएगा। इसके लिए इसको डिजाइन किया जा रहा है।
सैटेलाइट इमेजेस से ये भी रिवील हुआ है कि यहाँ पर काफी सारी सुरंग बनाई जा रही है और संभवतः इन सुरंगों को इसलिए बनाया जा रहा है ताकि पनडुब्बियों के ऊपर किसी भी तरह का थ्रेट ना आए, उनको छुपाकर यहाँ पर सेफली रखा जाए। क्योंकि ये जो पनडुब्बियां हैं ये किसी भी तरह का अगर फर्स्ट स्ट्राइक दुश्मन देश की तरफ से होता है तो पहला रिटेलिएशन करने में हेल्पफुल होती हैं। दोस्तों कई बार आपके जो दुश्मन है वो अचानक से आपके ऊपर हमला बोल देते हैं। उस हमले में कोशिश ये की जाती है कि डिफेंस से रिलेटेड जो भी आपका इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको बर्बाद कर दिया जाए। लेकिन पनडुब्बियों के अंदर क्योंकि स्टेल्थ टेक्नोलॉजी होती है, ये न्यूक्लियर पावर से चलती है, तो ये सैटेलाइट्स के द्वारा या किसी भी जासूसी उपकरण की पकड़ में इतनी आसानी से नहीं आती। इसीलिए पहला हमला होने के बाद रिटेलिएशन करने में ये जो सबमरीन्स होती हैं और सबमरीन से लॉन्च होने वाली जो बैलिस्टिक मिसाइल्स होती है ये आपकी रक्षा पंक्ति के रूप में काम आती हैं। अब दोस्तों इसकी लोकेशन की बात करते हैं। यहाँ पर मलक्का स्ट्रेट है, चीन इसको एक चौक पॉइंट के रूप में देखता है, इसलिए चीन की तरफ से जो है कुछ अन्य रूट्स भी बनाए जा रहे हैं। और भारत के पास अभी जो बेसिकली यहाँ पर सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल है उनकी जो रेंज है वो लगभग 700 किलोमीटर की है। और काफी सारे डिफेंस एक्सपर्ट का ये कहना है कि ये सिर्फ दक्षिणी पाकिस्तान तक हमला कर सकती है और ये चीन को भी कवर तब तक नहीं करती जब तक भारत मलक्का स्ट्रेट के पास आकर हमला ना करे। तो दो बातें करने की बहुत जरूरत है। सबसे पहला, अपनी बैलिस्टिक मिसाइल की जिनको सबमरीन से लॉन्च किया जा सकता है उनकी रेंज बढ़ाने की जरूरत है, और दूसरा एक ऐसा नेवल बेस बनाने की जरूरत है जो कि इस मलक्का स्ट्रेट के पास हो। अगर आप देखेंगे तो भारत इन दोनों ही पॉइंट पर काम कर रहा है। डीआरडीओ की तरफ से प्रोजेक्ट चल रहा है, बेहद गुप्त है, वहां पर लगभग साढ़े पांच हजार किलोमीटर वाली जो सबमरीन लॉन्च्ड बैलिस्टिक मिसाइल्स है उनको बनाया जा रहा है। और दूसरा, बंगाल की खाड़ी में विशाखापत्तनम के पास एक ऐसा नेवल बेस भारत बना रहा है जिसका एरिया करीब 1680 एकड़ में फैला हुआ है। काफी बड़ा जो है ये होने वाला है। अब बात करते हैं भारत की न्यूक्लियर पावर सबमरीन जो कि बैलिस्टिक मिसाइल्स को लॉन्च करने में कैपेबल है। तो भारत ऐसी चार चाहता है और उन चार में से पहली भारत बना चुका है और उसको बनाते ही हम एक इलीट क्लब का जो है हिस्सा बन चुके हैं, जिसमें पहले से ही छह कंट्रीज थे, अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस और चीन, और अब भारत भी उसका हिस्सा यहाँ पर बन चुका है। अब यहाँ पर देखिए जो हमारा पहला अरिहंत है उसको बनाया जा चुका है। इस पर जो है K fifteen submarine launch ballistic missile लगी हुई है, लेकिन इनकी रेंज केवल 700 किलोमीटर है। इसके बाद एक दूसरा सबमरीन जो भारत की तरफ से बनाया जा रहा है वो है आईएनएस अरिघाट। आईएनएस अरिघाट के बाद एक तीसरा सबमरीन जो भारत बना रहा है उसकी बहुत ज्यादा जानकारी उपलब्ध नहीं है, उसका कोड नेम है एस फोर।
और माना जा रहा है कि ये पहले दो के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा मॉडर्न और काफ़ी ज़्यादा टेक्नोलॉजिकल एडवांस होगा। देन भारत काम कर रहा है बेसिकली फोर्थ नंबर पर, और ये जो फोर्थ नंबर का सबमरीन यहाँ पे भारत बना रहा है, यहाँ पर intercontinental submarine launch ballistic missile को जो है डिप्लॉय किया जाएगा और फिर इसकी रेंज में पूरा चीन और पूरा पाकिस्तान यहाँ पर आ जाता है। दोस्तों, कुछ सैटेलाइट इमेजेस रिवील की जा चुकी है, लेकिन पब्लिकली उनको दिखाना जो है संभव नहीं था क्योंकि उनको प्रोटेक्टेड रखा गया है। जो इंडियन डिफेंस रिसर्च विंग है, इनकी तरफ से भी Project Varsha को लेकर एक शानदार आर्टिकल पब्लिश हुआ है, लेकिन उस आर्टिकल को भी बिना इनके परमिशन के पब्लिकली दिखाना संभव नहीं है। लेकिन इस आर्टिकल के पढ़ने के बाद ही ये सारी इंफॉर्मेशन मुझे यहाँ पर पता चली है। अब ये जो है एंट्रेंस है उस नेवल बेस का, कुछ फर्दर इंफ्रास्ट्रक्चर की ये फोटोज जो है हमें दिखाई देती है। और ये तो बात होती है पूर्वी तट की, यानी कि बे ऑफ बंगाल की, लेकिन आपको तो पता है भारत की समुद्री सीमा काफी लंबी है। अब हमें अपने वेस्टर्न कोस्टल एरिया को भी तो प्रोटेक्ट करना है। इसके लिए भी भारत के पास एक प्रोजेक्ट है जिसका कोड नेम है प्रोजेक्ट सी बर्ड। ये जो प्रोजेक्ट सी बर्ड है इसका ऑलरेडी फेज वन कंप्लीट हो चुका है, कर्नाटका के पास है और इसके फेज टू पर काम चल रहा है। अभी 2024 में जो हमारे रक्षा मंत्री हैं उन्होंने यहाँ पर काफ़ी सारे डिफेंस प्रोजेक्ट्स को, काफ़ी सारे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स को लॉन्च भी किया था। तो पूर्वी तट पर बन रहा है आपका Project Varsha और पश्चिमी तट पर बन रहा है आपका सी बर्ड प्रोजेक्ट। ये जो नाम रखा गया Project Varsha यानी कि बारिश, इसका मतलब निकल कर आता है कि जो भारत की समुद्री ताकत है वो अब पूरी दुनिया पर बरसेगी और कहीं ना कहीं हमारे दोनों पड़ोसी देशों की जो एक साठ-गांठ देखने को मिलती है, ये उसका मुंह तोड़ जवाब है। So this is all about from my side. यहाँ पर मैंने आपको एक क्वेश्चन दिया है, आप इसको सॉल्व करके कमेंट सेक्शन में जो है रिप्लाई कर सकते हैं।